तो तुम दोबारा करो ना, उसको क्यों बोल रहे हो?
बेटा यहाँ बहुत बुरा कचरा होना है।
मैं जा रही हूँ।
बेटा यहाँ बहुत बुरा।
लव जिहाद के दावे से एक वीडियो Social media पर वायरल है। 20 सेकंड के इस वीडियो में एक आदमी दिख रहा है जिसके हाथ में चाकू है। चाकू का इस्तेमाल कर ये आदमी वीडियो में दिख रही दो युवतियों को डरा रहा है और दो में से एक युवती की तरफ बार-बार चाकू बढ़ा रहा है। इस दौरान पूरे वीडियो में युवती रोते हुए दिखाई दे रही है। वीडियो को शेयर कर दावा किया जा रहा है कि लव जिहादी इस तरीके से हिंदू बच्चियों को डरा धमकाकर जाल में फंसाते हैं। ट्विटर यूजर योगी योगेश अग्रवाल ने वायरल वीडियो ट्वीट कर लिखा, ये देखो लव जिहादी हिंदू बच्चियों को कैसे डरा धमका कर अपने जाल में फंसाते हैं। अगर किसी भी बच्ची को कोई भी इस तरह से धमकाए तो डरने की जरूरत नहीं है, तुरंत अपने घर वालों को जानकारी देकर पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराएं, तो ये लोग अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाएंगे। ट्विटर यूजर काजल अग्रवाल हिंदुस्तानी ने भी वायरल वीडियो को ऐसे ही दावे के साथ ट्वीट किया है। The Lallantop ने वायरल वीडियो का सच जानने के लिए पड़ताल की। हमारी पड़ताल में वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा ये दावा भ्रामक निकला। सबसे पहले हमने योगी योगेश अग्रवाल के ट्वीट पर कमेंट्स को चेक किया। कमेंट में सूरमा भोपाली नाम के यूजर ने वेरीफाइड यूजर विकास सिंह चौहान का ट्वीट डाला है। विकास सिंह चौहान ने वीडियो के बारे में जानकारी देते हुए कैप्शन दिया, Indore के एमआईजी थाना क्षेत्र में बदमाश की करतूत कैमरे में कैद। दिन दहाड़े कैफे के बाहर युवती को चाकू से धमकाते कैमरे में कैद। पुलिस ने सरफिरे युवक को किया गिरफ्तार। युवती को धमकाने के बाद आरोपी ने खुद के गले पर भी चाकू रखा। आरोपी का नाम पीयूष उर्फ शानू। यहां से क्लू लेकर हमने घटना से जुड़ी मीडिया रिपोर्ट्स को इंटरनेट पर खोजा। सर्च से हमें 26 जुलाई 2022 को दैनिक भास्कर पर पब्लिश हुई रिपोर्ट मिली। भास्कर के मुताबिक घटना Indore के एमआईजी इलाके की है, जहां पीयूष उर्फ शानू पुत्र भरत सिंह कछावा चाकू लेकर अपनी परिचित युवती को धमका रहा था। इस पूरी घटना का लोगों ने वीडियो बना लिया और फिर वीडियो Social media पर वायरल हुआ। मामले की जानकारी लगते ही पुलिस ने पीयूष को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने बताया कि युवती उसकी पुरानी परिचित है, जिससे वो शादी करने के लिए कह रहा था। पुलिस के मुताबिक पीड़ित युवती ने इस मामले में शिकायत नहीं की। इसके बाद आर्म्स एक्ट के चलते उस पर कार्रवाई की गई। दैनिक भास्कर के अलावा न्यूज 18 हिंदी ने भी अपनी रिपोर्ट में आरोपी का नाम पीयूष उर्फ शानू बताया है। घटना के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए हमने Indore में एमआईजी थाने के थाना इंचार्ज अजय वर्मा से संपर्क किया। उन्होंने बताया, वीडियो में लड़का और लड़की दोनों हिंदू हैं। लड़के का नाम पीयूष उर्फ शानू, पिता का नाम भरत सिंह और उम्र 27 साल है। वीडियो वायरल होने के बाद हमने कार्रवाई की और पीयूष फिलहाल जेल में है। साथ ही पीयूष के पास से चोरी का स्कूटर भी मिला है, इसलिए हमने चोरी और आर्म्स एक्ट के तहत कार्रवाई की है। हालांकि वीडियो में दिख रही लड़की की तरफ से कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई गई है।
हमारी पड़ताल में वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा दावा भ्रामक साबित हुआ। वायरल वीडियो में दिख रहे सभी लोग एक ही समुदाय के हैं और इस मामले में कोई भी सांप्रदायिक एंगल नहीं है। लड़के का नाम पीयूष है और फिलहाल आर्म्स एक्ट के तहत वो जेल में बंद है। ये खबर आपके लिए लिखी है हमारे साथी अंशुल सिंह ने। मैं हूं ज्योति जोशी, कैमरे के पीछे हैं जतिन। देखते रहिए दी Lallantop.